असलाम अलेकम मैं मसलि फातिम нас, आज आपके लिए देखिए चिकन बिरियानी बनाना बताँगी, गंऄ बिरियानी बनाने के लिए दिये की हम में लिए है con अदध लासन का पेस लिया है जब भी चिकन की कोई चीज बनाये अदध लासन डालिये बहुत अच्छा बनता है दो नीबु हराधनिया और पुदियना चार सेचे हरीमिर्च, नमक है ऋम नमक है चाही की चमच से नमक है दो अखनी में दालेborg ने और उनी भी खाँओना चांपना हाँ चाँछिरा, दालचिणा इसमें टीलडा घ्यायट करेंगे, देखर हमें ये आधाचमचे चम्मच ते मलबाद गीई गियायट करेंगे, ये बॉर हमें इसमें हावग चम्मच, ते चम्मच चम्मच से पुरा हमने इसे लाइड ब्रॉण्ड करेंगे अब हम इसमें दालेंगे हल्दी पॉडर लाल मिश पॉडर यह देखिए नमक जो हम आपको बता रहे हैं हम बाद में भी अखनी चक्कर इसमें आइड कर सकते हैं इसलिए हमने इसमें देड़ चमश नमक आइड किया है तीन चमश हम चावल में दालेंगे अब हम इसमें दालेंगे दही इन सारे चीजों हम अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें जो तली भी प्याज है वाइड करेंगे साथे साथ हम इसमें गरा मसाला भी आइड करेंगे आइड करेंगे दालेंगे दालेंगे चिकन हमने सारा चीकन इसमें दाल दिया है अब दहीं के साथ चीकन भी बहुत ही अच्छे से पख जाएंगा और अच्छे से गल जाएंगा अब हम इसे धी में पर रखेंगे दस से पंदा मिट के लिए यह देखिए बासमती राइस को हमने अत्थे से धो लिया है यह देखिए हमने स्यादा खंटा भी गा करेड़ी रखा था अब हम इसमें नमक आट करेंगे देखिए हम इसमें नमक दाल रहे हैं तीन चमाच्छा देखिए हम इसमें नमक आट किया है साथे साथ डालेंगे हम इसमें हरा धनिया और पुदीना गरा मसाले भी आट करेंगे हम इसमें हरे मिच्छे भी दालेंगे अब हम एक सेट चावल भी पका लेंगे देखिए एक सेट हम अखने भी अच्छे से पक रही है हम एक समें ओर टालेंगे हम इसमें बूआईए बाब पार्टियू तो पकी यह पुदीन शरी आफे सुनरा बाएल को आए में परख़ह के एच्या से एच्छे से इसकन है यह लीक्रिवी पर गईग ні आखें इसकते करहें wonder सुख गया है उवे खोड़ा में अच्छे से भनेंगे आघए खोड़ा है तक अच्छे सीन दस में तक प्यूल को यह सारा मसाला है आदा चौपल कच्छा ही रहना है पूरा नहीं पकाना है कंई पर हम से अपनी थार देंगे चावल डिखन्भी हो गया है चावल हम सारा पानी निकाल देंगे तरीक हैं कि अगर बड़ा है ताप दो नीबू लीजिए अगर छोटे हैं तो आप सिंगे अगर छोटा है तो तीन नीमु ले सकते हैं अब आखनी रेड़ी हो गई है एक साथ हमें से निकाल लेंगे अब हम चावल कुल ये देखें ये सारी अखनी हम चावल मैट करेंगे हमने अच्छे से भून दिया है ऐसे यह देखिए हमने आदा चावल इसमें से निकाल लिया है अब हम इसमें सारी अखनी है जो इसमें आइट कर लेंगे इस तरीखे से हम सारी अखनी इसमें दाल लेंगे हमने सारा चिकन का मसाला स्मैट कर दिया है अब हम यह देखिए आदा चावल जो हमने निकाला था वह भी स्मैट कर देंगे अब हम इसमें दालेंगे दो नीबू का रस तली हुई प्यास हरा मसाला हरा धनिया और पुदीना है इसमें देखिए हाफ कप दूद्ध देखिए मिठे का रंग असली गी एक चमस लेंगे हम यह देखिए हमने सारे चीज़ं अखनी को हम अब धी में पर पंधरा से बीसमेट के लिए धी में पर맛 है यह जो चावल करनी पर है देखिए यह अच्छे से भी दम हो जाएँगा बिर्याणी अच्छे से दम हो कोने कोने में भी बिर्यानी अच्छे से दम हो जाए अच्छे से दम हो गई है अच्छे से पक गई है अच्छे से रेडी हो गई है अब हम इसे सर्फ करेंगे बिर्यानी को रेडी हो गई है चिकन बिर्यानी अच्छे से रेडी हो गई है अच्छे से तयार हो गई है आप लोग इसे जरूर ट्राय करिए बहुत ये अच्छी रेसिपी है इनशा बान आप krijए पूस्थ构 न हैंगी फ्लीज मेरे चाइनल को सबस्क्राइब करें मेरे वीडियो को लायक करें मेरे वीडियो को शेयर करें इनशा बान नए रेसिपी के साथ फिर मुलाखात होंगी, आला हाफिज